हरे कृष्णा। आज हम लोग चर्चा करेंगे। लोग कहते हैं कि भगवान की इच्छा के बिना एक पत्ता भी नहीं हिलता, लेकिन हम देखते हैं कि जब इतनी सी बात है कि भगवान की इच्छा के बिना पत्ता नहीं हिलता है, तो फिर व्यक्ति इतने सारे कार्यों में अपने दिमाग को क्यों लगाता है? वो भगवत इच्छा पर क्यों नहीं डिपेंड हो जाता है? और व्यक्ति ऐसा कहता भी है, लेकिन ये कब कहते हैं? जब वो भक्ति की बात आती है। उनसे बोलो कि भक्ति करो तो कहते हैं अरे जब भगवान की इच्छा होगी ना तभी तो भक्ति करेंगे। लेकिन यदि संसार में कुछ भोगों को प्राप्त करने की बात होगी तो अपना परिश्रम करेंगे, लेकिन जब भक्ति की बात होगी तो उसमें इस प्रकार से लॉजिक देते हैं कि भगवान के बिना तो एक पत्ता भी नहीं हिलता है। लेकिन यदि भगवान के बिना एक पत्ता भी नहीं हिलता है तो फिर सारे कर्म भगवान करा रहे हैं, चाहे वो पुण्य हो चाहे पाप हो। ऐसा एव साधु कारयति ऐसा एव असाधु, ऐसा वेद भी कहता है कि ये भगवान ही साधु कर्म भी कराते हैं, ये भगवान ही है जो असाधु कर्म भी कराते हैं। तो जब असाधु और साधु दोनों कर्म, असद और सद कर्म, पुण्य और पाप जब दोनों भगवान कराते हैं तो फिर हमको क्यों दुख उठाना पड़ता है? फिर इन दुखों को भगवान को ही भोग लेना चाहिए, क्योंकि जो कर्मों को कराने वाला या जो कर्मों को करने वाला, तो फल का भोक्ता भी वही होना चाहिए। ऐसा तो संसार में देखा नहीं जाता है कि यज्ञ दत्त नाम का व्यक्ति खाए और उल्टी ब्रह्मदत्त करे, ऐसा तो होता नहीं है कि मैं खाऊं और उल्टी कोई और करे। तो इसलिए पत्ता नहीं हिलता है, इसके पीछे का लॉजिक क्या है वो समझना चाहिए। एक बहुत सहज रूप से समझ सकते हैं एक छोटा सा उदाहरण से कि वस्तुतः भगवान के बिना पत्ता नहीं हिलते में क्या तात्पर्य है इसका, वेदों का, शास्त्रों का। इसका तात्पर्य केवल उन इंद्रियों में शक्ति प्रदान करने मात्र में ही भगवान का केवल कर्तृत्व है, माने कर्तापन है, बस इससे ज़्यादा नहीं। जैसे <clears throat> पावर हाउस से बिजली प्रवाहित करता है पावर हाउस वाला, पावर हाउस से जो बिजली छोड़ देना, और जब वो बिजली आती है तो घर में हीटर में भी आती है, कूलर में भी आती है, एसी में भी आती है, टीवी में भी आती है, सब जगह बिजली आ जाती है। अब उस बिजली का प्रयोग करना या उसका दुरुपयोग करना उस व्यक्ति के हाथ में है। बिजली प्रवाहित करने वाले व्यक्ति ने बिजली प्रवाहित कर दी, पावर हाउस से बिजली आ गई, और बिजली विद्युत आने के पश्चात अब व्यक्ति एक सोचे तो उस नंगी तार को पकड़ करके करंट खा करके मर भी सकता है, और दूसरा बढ़िया एसी चलाकर टीवी चला करके उसका एंजॉय भी कर सकता है, आनंद भी ले सकता है उसका। तो उसके हाथ में है दोनों चीज़ें। तो उस पावर हाउस वाले अब व्यक्ति यदि यहाँ पर आनंद लेता है हवा पानी का विद्युत के माध्यम से, तो वो उसको मिलता है, वो उसका करता हुआ। और जो व्यक्ति एक नंगी तार पकड़ करके मर गया, वो भी अपने कर्मों से मर गया। लेकिन फिर इसमें ऐसा कहना कि ये पावर हाउस वाले का दोष है, ये गलत है, क्योंकि पावर हाउस वाले का काम केवल कितना है, बिजली को छोड़ देना, विद्युत का प्रवाह दे देना, बस। इसी प्रकार से भगवान भी केवल इंद्रियों में, हमारे मन में तत्त इंद्रियों में कर्म करने की केवल शक्ति प्रदान करते हैं, बस। बुद्धि में, अंतःकरण में, सब जगह केवल भगवान शक्ति के प्रदान में ही उनका कर्तृत्व है। अर्थात भगवान प्रयोजक करता है और जो जीव है, हम लोग, वो प्रयोज्य करता है। हम उसकी शक्ति लेकर के काम करते हैं तो परिणाम हमको भुगतना पड़ेगा। तो पत्ता नहीं हिलने का तात्पर्य सच बात है, यदि पावर हाउस से बिजली ना आए तो सदुपयोग भी नहीं होगा, दुरुपयोग भी नहीं होगा। भगवान से यदि शक्ति ना मिले तो हम उसका प्रयोग कर अच्छे काम में भी नहीं कर सकते, बुरे में भी नहीं कर सकते। तो केवल शक्ति को प्राप्त करने मात्र में भगवान का कर्तृत्व है, उसके आगे हम विचार करते हैं कि हमको क्या करना है, क्या नहीं करना है। एक ही चाकू से फल भी काट सकते हैं और एक ही चाकू से गला भी काट सकते हैं किसी का। तो अब इसमें कंपनी वाले का दोष नहीं होगा कि कंपनी वाले ने यदि चाकू न बनाई होती तो हम कैसे इसका गला काटते, इतनी हत्याएं ना होती। ऐसा कहना तो अनलॉजिकल बात है ना। इसलिए केवल इंद्रियों में शक्ति प्रदान में ही भगवान का कर्तापन है, कर्तृत्व है। इसलिए ये बात चली आ रही है अनादिकाल से कि भगवान की इच्छा के बिना एक पत्ता भी नहीं हिलता है। यदि ऐसा कहेंगे तो सब चीज़ों का कर्ता भगवान हो जाएगा। तो जब सब चीज़ों का कर्ता भगवान हो जाएगा तो भोगता भी उसी को होना चाहिए, सारे कर्मों का फल उसी को भोगना चाहिए। लेकिन दुख हमको फील होता है। यदि भगवान कुछ कर रहे हैं तो उनको फील होना चाहिए ना दुखों का। लेकिन नमे कर्माणि लिम्पंती नमे कर्म फले स्पृहा, मुझे कोई कर्म लिप्त ही नहीं कर पाते भगवान, ऐसा गीता में कहते हैं। और हम लोग दुख का अनुभव करते हैं हर क्षण। तो इसलिए ऐसा विपरीत कैसे हो सकता है? इसलिए ये जो उक्ति है कि भगवान की इच्छा के बिना पत्ता नहीं हिलता है, वो केवल शक्ति के प्राप्ति मात्र में है। भगवान प्रयोजक करता है, ना कि प्रयोज्य करता है। जीव उसका सदुपयोग करना और दुरुपयोग करना वो स्वयं निश्चित करता है, इसलिए उसको सुख दुख भोगना पड़ता है। नर्क स्वर्ग वो जाता है, सुख और दुख की फीलिंग उसको होती है, ना कि भगवान को होती है।
इसलिए ऐसा कह कर के व्यक्ति अपना समय नष्ट न करे और अपने आप को सही मार्ग में ले जाए। बहाना ना बनाए कि हम भक्ति नहीं करेंगे, भगवान की इच्छा के बिना कुछ नहीं हो सकता है, भगवान जब चाहेंगे तब भक्ति करेंगे। ये पूर्णतया ये मूर्खता भरी बात है। आपको कैसे मालूम पड़ा पड़ेगा कि भगवान चाह रहे हैं कि नहीं चाह रहे हैं? इसलिए इसके ज्ञान करने के लिए हमारे पास सामर्थ्य नहीं है। तो इस उक्ति को भी हम लोगों को समझ करके आगे बढ़ना चाहिए जीवन में, और भगवान पर आश्रित नहीं रहना चाहिए। भगवान को कोई भक्ति करने की आवश्यकता नहीं है, भक्ति करके सुख की प्राप्ति हमको करना है, इसलिए हमें करना चाहिए। तो भगवान ये जो पत्ता नहीं हिलता है, केवल शक्ति प्रदान करने मात्र में है, भगवान का कर्तृत्व है। बाकी कर्म को करने में हमारी स्वतंत्रता है, कर्म के फलों को भोगने में स्वतंत्रता नहीं है, उसमें हमारी परतंत्रता है। केवल हम कर्म करने में स्वतंत्र हैं, फल भोगना हमको परतंत्रता में ही पड़ेगा, भगवान के अनुसार ही भोगना पड़ेगा, बलात् भोगना पड़ेगा, नहीं चाहेंगे तो भी भोगना पड़ेगा। इसलिए इस बात को भूल करके केवल भगवान के शरणागत हो जाएं और सारे कर्मों को भगवान में ही अर्पित कर दें। हरे कृष्णा।